दोस्तों, न्यूजीलैंड को आखिरी 40 गेंदों में 102 रन बनाने थे और दोस्तों, इस सेमीफाइनल में जहां भारत की शुरुआत काफी शानदार रही थी, लेकिन बीच में आकर ड्रायल मिचेल पूरी तरह एक दीवार की तरह खड़े हो गए थे और दोस्तों, भारत की उम्मीदों को एक बार फिर से चकनाचूर करने की पूरी कोशिश कर रहे थे। और दोस्तों, ये मुकाबला पूरी तरह फंस चुका था क्योंकि दोस्तों, इस मैच में न्यूजीलैंड ने जबरदस्त वापसी करके भारत को पूरी तरह इस मुकाबले में चकमा दे दिया था। तो आइए दोस्तों, आपको बताते हैं इस मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो, इस मैच में कैसे भारत के हाथ से मैच निकलते निकलते बचा और किस खिलाड़ी ने इस मैच में भारत की जबरदस्त वापसी कराई, जिस वजह से भारत की टीम इस मुकाबले को जीत पाया। ऐसे में दोस्तों, हम आपको बता दें, इस मुकाबले की शुरुआत तो भारत ने टॉस जीत कर करी थी और टॉस जीतते ही कप्तान रोहित ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जहां इस मैच में भारत की प्लेइंग 11 में कोई भी बदलाव नहीं किया गया था और जो टीम पिछले मैच में खेली थी वही टीम इस मैच में खेल रही थी। और जब रोहित शर्मा बल्लेबाजी करने उतरे तो फिर दोस्तों इस मैच में उन्होंने तहलका मचा के रख दिया और इसके साथ शुभमन गिल भी इस मैच में आक्रामक लय में बल्लेबाजी कर रहे थे, जहां इन दोनों की शानदार बैटिंग की वजह से भारत का स्कोर आठ ओवर में ही सत्तर रन के पार पहुंच गया था। लेकिन इकहत्तर रन के स्कोर पर जब रोहित शर्मा अपने अर्धशतक से केवल तीन रन दूर खड़े थे, तभी टीम सऊदी ने कप्तान रोहित को आउट कर दिया और दोस्तों रोहित सैंतालीस रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हुए थे। उनकी इस पारी में चार छक्के तो चार चौके शामिल थे और उन्होंने केवल उनतीस गेंदों का सामना किया था। और आज भी दोस्तों रोहित शर्मा ने भारत को एक शानदार शुरुआत दिलवाई। तो इसके बाद बैटिंग करने विराट कोहली उतरे और दोस्तों विराट कोहली ने इस मैच में कमाल का प्रदर्शन करा और इसी बीच शुभमन गिल जो कि कमाल की लय में दिख रहे थे, उन्होंने इकतालीस गेंदों का सामना करने के बाद अपना अर्धशतक पूरा कर डाला था। जहां इसके बाद जब शुभमन गिल ने अपने व्यक्तिगत स्कोर उनासी रन तक पहुंच गए थे, तभी उनके पैर में काफी तेज क्रैम्प पड़ा और वो दोस्तों ढंग से चल भी नहीं पा रहे थे और दोस्तों इस वजह से उन्हें मैदान से बाहर जाना पड़ गया था, जिसके बाद उनकी जगह खेलने श्रेयस अय्यर इस मैच में उतरे और दोस्तों श्रेयस अय्यर ने इस मैच में पूरी तरह तहलका मचा दिया था और दोस्तों उनकी वजह से ही भारत की टीम ने इतना बड़ा स्कोर खड़ा करा था, क्योंकि दोस्तों श्रेयस अय्यर ने इस मैच में सबसे ज्यादा छक्के जड़े थे और दोस्तों उन्होंने चौके से ज्यादा छक्के मारे थे। जहां इसी बीच विराट कोहली ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए इस मुकाबले में अपना शतक पूरा कर लिया था और दोस्तों शतक जड़कर विराट कोहली ने सचिन तेंदुलकर के उनचास शतकों का रिकॉर्ड तोड़कर वनडे में अब पचास शतक जड़ दिए हैं। और दोस्तों विराट कोहली अब दुनिया के नंबर वन बल्लेबाज बन चुके हैं, जिन्होंने वनडे में अब तक पचास शतक मारे हैं। और दोस्तों जब उन्होंने अपना शतक पूरा करा तो फिर दोस्तों वो मैदान पर ही उनके सामने झुक गए थे और दोस्तों अपनी भावनाएं प्रकट कर रहे थे, क्योंकि दोस्तों सचिन तेंदुलकर को विराट कोहली अपना आइडल मानते हैं और दोस्तों उनके सामने वो पूरी तरह भावुक दिख रहे थे। और दोस्तों इसके बाद जब विराट कोहली ने अपना शतक पूरा कर लिया था तो वो और भी तेज बल्लेबाजी करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इसी बीच तीन सौ सत्ताईस रन के स्कोर पर उनको टिम साउदी ने आउट कर दिया था। और दोस्तों कोहली 113 गेंदों में 9 चौके 2 छक्कों की मदद से 117 रनों की बेहतरीन पारी खेलकर आउट हुए। जहां उनके आउट होने के बाद केएल राहुल इस मैच में बैटिंग करने उतरे, लेकिन एक तरफ श्रेयस अय्यर ने केवल सड़सठ गेंदों का सामना करने के बाद अपना शतक पूरा कर डाला था। और दोस्तों उनकी ताबड़तोड़ बैटिंग की वजह से ही भारत की टीम ने एक बड़ा स्कोर खड़ा करा था। जहां शतक पूरा करने के बाद श्रेयस अय्यर वो भी तेज रन बनाने के चक्कर में तीन सौ इक्यासी रन के स्कोर पर ट्रेंट बोल्ट की गेंद का शिकार बने। और दोस्तों अय्यर 105 रनों की बेहतरीन पारी खेलकर आउट हुए थे। उनके इस पारी में आठ छक्के तो चार चौके शामिल थे और उन्होंने केवल सत्तर गेंदें खेली थी। जहां सूर्या आखिरी में केवल एक रन बनाकर आउट हुए थे। तो दोस्तों सूर्या के बाद गिल बैटिंग करने उतरे, लेकिन आखिरी में केएल राहुल ने बीस गेंदों में उनतालीस रन बनाए, जिस वजह से भारत की टीम ने तीन सौ संतानवे रन बनाए थे चार विकेट के नुकसान पर। और दोस्तों इस तरह भारत की टीम ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए न्यूजीलैंड को एक बड़ा टोटल दे दिया था, जहां न्यूजीलैंड की तरफ से टिम साउदी को तीन विकेट हाथ लगी थी, लेकिन उन्होंने अपने दस ओवर में पूरे सौ रन भी दिए थे। तो ट्रेंट बोल्ट ने एक विकेट चटकाया था और उनके भी ओवरों में काफी मार पड़ी थी और उन्होंने छियासी रन दिए थे। और जब इसके जवाब में न्यूजीलैंड की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर उनकी शुरुआत इस मैच में बेहद ही खराब रही थी, क्योंकि दोस्तों जहां इस मैच में शमी ने अपनी गेंदबाजी का एक बार फिर से कहर बरपाते हुए न्यूजीलैंड को बैक टू बैक दो बड़े झटके दिए थे। और दोस्तों दोनों ही ओपनर बल्लेबाजों को शमी ने एक के बाद एक करके आउट कर दिया था। और दोस्तों डेविन कॉनवे और रचिन रविंद्रा तेरह तेरह रन बनाकर ही आउट हुए थे। जहां उनके आउट होते ही ऐसा लगा था कि भारत की टीम ये मुकाबला अब बड़े आराम से जीतेगी, लेकिन दोस्तों इसके बाद कप्तान केन विलियमसन और ड्रायल मिचेल पूरी तरह सामने खड़े हो गए और भारत के हाथ से पूरा मुकाबला फिसलता जा रहा था, क्योंकि इनकी बैटिंग के आगे भारत के गेंदबाज पूरी तरह कमजोर दिख रहे थे। और दोस्तों इन दोनों के एक के बाद एक बड़े शॉट की वजह से इस मैच में न्यूजीलैंड का स्कोर काफी तेजी से आगे भाग रहा था। और दोस्तों भारत के फैंस का सपना टूटता जा रहा था, क्योंकि दोस्तों जहां एक तरफ ड्रायल मिचेल ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए अपना शतक पूरा कर लिया था, तो केन विलियमसन भी अपने शतक की ओर काफी तेजी से आगे बढ़ रहे थे। और दोस्तों सपना टूटता हुआ देखकर सभी दर्शक पूरी तरह मैदान पर खामोश हो गए थे। और दोस्तों किसी को लग नहीं रहा था कि भारत की टीम यहां से ये मुकाबला जीत भी पाएगी, क्योंकि दोस्तों ये दोनों बल्लेबाज इस मैच में इस कदर बैटिंग कर रहे थे कि इन्होंने तीसरे विकेट के लिए एक सौ अस्सी रनों की पार्टनरशिप कर डाली थी। लेकिन दोस्तों इसी बीच दोस्तों बीस रन के स्कोर पर जब मोहम्मद शमी गेंदबाजी करने उतरे तो फिर दोस्तों उन्होंने एक बार फिर से इस मैच में भारत की जबरदस्त वापसी कराई। और दोस्तों एक के बाद एक करके न्यूजीलैंड को दो बड़े झटके दिए, जहां पहले उन्होंने कप्तान केन विलियमसन को आउट करा तो इसके बाद टॉम लेथम को आउट कर दिया, जहां टॉम लेथम तो अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। तो दोस्तों इस मैच में विलियमसन ने उनहत्तर रनों की शानदार पारी खेली थी, जहां उनके आउट होने के बाद ग्लेन फिलिप्स इस मैच में बैटिंग करने उतरे। और दोस्तों ग्लेन फिलिप्स ने भी इस मैच में ड्रायल मिचेल का भरपूर साथ निभाया, लेकिन दोस्तों बीच मैदान पर ड्रायल मिचेल के पैर में अकड़न पड़ गई थी और इस वजह से वो इस मैच में अब धीमी बल्लेबाजी करने लग गए थे। और दोस्तों उनके पैर में तकलीफ होने की वजह से इस मैच में भारत को एक बड़ा मौका मिला था। लेकिन इसी बीच ग्लेन फिलिप्स और ड्रायल मिचेल ने भी पिचहत्तर रनों की ताबड़तोड़ पार्टनरशिप करके भारत को एक बार फिर से इस मैच में पूरी तरह बैकफुट पर ढकेल दिया था। तो तभी दो सौ पंचानवे रन के स्कोर पर जसप्रीत बुमराह ने इस मैच में जबरदस्त गेंदबाजी करते हुए ग्लेन फिलिप्स को आउट कर दिया। तो ग्लेन फिलिप्स इकतालीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद अगले ही ओवर में मार्क चैपमैन को कुलदीप यादव ने आउट करके न्यूजीलैंड को छठा बड़ा झटका दे दिया और चैपमैन केवल दो रन बनाकर आउट हुए थे। और इसके बाद न्यूजीलैंड को आखिरी तीस गेंदों में पूरे बानवे रन बनाने थे। और दोस्तों ये मैच भारत की झोली में आता जा रहा था क्योंकि न्यूजीलैंड को अब हर ओवर में कम से कम उन्नीस रन बनाने थे और दोस्तों न्यूजीलैंड के हाथ से मैच निकल रहा था। लेकिन एक तरफ इस मैच में ड्रायल मिचेल टिके हुए थे, लेकिन इसके बाद भारतीय तेज गेंदबाजों ने पूरी तरह इस मैच में कहर बरपा दिया था, क्योंकि इसके बाद तीन सौ छह रन के स्कोर पर मोहम्मद शमी ने न्यूजीलैंड को सबसे बड़ा झटका देकर ड्रायल मिचेल को आउट कर दिया। और दोस्तों मिचेल एक सौ उन्नीस गेंदों में नौ चौके सात बड़े छक्कों की मदद से एक सौ चौंतीस रनों की तूफानी पारी खेलकर आउट हुए थे और उनके आउट होते ही इस मैच में न्यूजीलैंड की हालत पूरी तरह बद से बदतर हो गई, क्योंकि दोस्तों इसके बाद मोहम्मद शमी ने एक के बाद एक करके टीम सऊदी समेत लोकी फर्ग्यूसन को आउट कर दिया था। और दोस्तों इसके बाद भारत की टीम ये मुकाबला पूरी तरह सत्तर रनों से जीतकर फाइनल में पहुंच गई और न्यूजीलैंड की टीम तीन सौ सत्ताईस रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी। जहां भारत की तरफ से मोहम्मद शमी ने अपने दस ओवरों में सत्तावन रन देकर सात बड़े विकेट अपने नाम किए थे और इस जीत में शमी की बहुत बड़ी भूमिका रही। तो दोस्तों जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और कुलदीप ने भी एक एक विकेट चटकाया था, जहां कुलदीप आज के मैच में भी काफी किफायती रहे और जडेजा ने भी किफायती गेंदबाजी करी, लेकिन मोहम्मद सिराज आज के मैच में थोड़े महंगे साबित हुए थे। लेकिन भारत की टीम ने अब फाइनल में जगह पक्की कर ली है और दोस्तों इसके लिए आप भारत को जितनी बधाई दे सकते हो उतनी कमेंट में दे दो।